नमस्कार मैं हूँ सुख्रत ईरोय चैटर जी और बोल्सकाई में आप सभी का स्वागत है सास फूलने की परिशानी केवल वही लोग समझ सकते हैं जिन्हें ये अक्सर परिशान करता है वो जानते हैं कि सास की तकलीफ एक बेहद असहज अनुभव है वैसे तो सास फूलने के कई कारण है जिसमें सीडियां चर्णा, ठंड का मौसम, अंत, निरहित, स्वास्त स्थितियां और अधिक वजन होना भी शामल है लेकिन सास फूलने का सबसे बड़ा कारण बोडी को परियाप्त ऑक्सिजन नहीं मिल पाना जिसकी वज़े से फेफडों पर दवाव पड़ता है और फेफडे ऑक्सिजन पाने के लिए सास लेने की गती को बढ़ा देते हैं सासों की गती के बढ़ने को हम सास फूलना कहते हैं अगर वक्त रहते सास फूलने पर ध्यान नहीं दिया गया तो इसके परणाम जानलेवा भी हो सकते हैं वहीं अगर आपके साथ कभी-कभी ऐसा होता है तो इस वीडियो में कुछ घरेलू उपचार हम आपको बताएंगे जिन्हें आप फॉलो करके इस परिशानी से छुटकार अपा सकते हैं साथ ही अगर आप कभी-कभी तनाव में रहते हैं तो आप अद्रग की चाय ट्राइ कर सकते हैं वहीं ब्लैक कॉफी वायू मार्ग में मास्पेशों की जकडन को कम करने में बहुत अच्छा काम करती है ये फेफडों के कामकाज में सुधार करने में मदद करता है और सांस की तकलीफ से उबरने में भी सहायक है वहीं फर्स्ट ली ब्रीधिंग एक सांस लेने की तकलीफ है इस प्रक्रिया में सांस लेने के लिए कम उर्जा लगती है साथी इस प्रक्रिया से सांस लेने की गती भी धीमी हो जाती है जिससे सांस की कमी की समस्या कुछ हद तक फाइदा मिल सकता है उमीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले